प्लेस्मेंट लिए तो आज हम लक्षे से बात करेंगे कि इनकी पेप कोडिंगे साथ जर्णी कैसे रही और इनके इंट्रीव एक्स्पिरिंस के बारे में बी बूचेंगे. हाय रक्षने कगराचुलेशन और रेप्लेस्मेंट इन अमजन तो आप अपना जरा इंट्रीव एक्स्पिरिंशन के रओगर आपका इंट्रीव कैसा राएमजन जो मेरा इंट्रीव था वो पूल केंपरस के थूई था पूल केंपरस रही थी तो इसके ती तो सिर्फ काफी मादलब 200 बच्चों मेंसे 120 बच्चों मेंसे 5 लोह का प्रोगों का स्वेक्षिंग हो था मेरे कौज मेंसे दिसक्षिंग करेंगे एक उप्टेमल अप्रोच पर आएंगे डिसक्षिंग करने के बाद और उस अप्टेमल अप्रोच को कोड करना है किसी पी लांगुज में और प्रोडक्शन रडी कोड लितना है कि सारे test cases पास होने चाहिए तो फिर दो questions उनने बूचे दोने questions उनने class में करेंगे ते तो पहला question था कि sorted rotated array के अंदर search कराने के element तो उसके अंदर भी 2 conditions थी कि एक में pivot given और pivot नहीं given तो यह पूरा था उसके बाद जो second question था वो था कि दो link lists हैं वो merge हो एक point पर तो वो merge in point बताना है तो दोनों code की दोनों questions का में code लिख पाया था काफी सारी प्रोटिस डिसक्स करी हमने और एक बार optimal code पाके फिर लिख पाया था पिर उसके बाद जो second round था उसके अंदर में से एक ही question पूचा तो जो question था कि एक stream of numbers है उस stream के अ first non repeating element के है तो यह वाला question भी हमने का रहा हुआ था बट यह लोग और जादा मनलब को उसमें मुझे उन्होंने कहा था कि optimize करो optimize करो काफी जादा फिर optimize करने के बाद हो फिर code उसका भी code करा और बस वह question पूचा में से और फिर यहां पर मैंने कुछी time पहले start की थी और उससे पहले मुझे बिल्कुल भी ideas नहीं था अच्छा उससे पहले मतलब मेरी coding ठीक थी बट फिर भी मुझे कुछ भी किस टाइप की questions होते हैं किस किस टाइप की data structures होते हैं क्या क्या algorithm होती है complexity कैसे निगालते हैं इसका भी idea नहीं था तो वह सब यहीं से पता चला थीक है thanks guys here was Lakshay with us thanks a lot कर दो